नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत शौगते दोस्तों इस पेड़ के नीचे है दस कडूर का धन प्रंतु आपको केशे मिलेगा जानने के लिए आज किस वीडियो को शुरूश लिकर अंध तक जरूर दिखिएगा जी दोस्तों दोस्तों हम आप शबी को बता दे कि अब आपकी जुनकाल में बहुत बड़ा शमतकार होने वाले हैं जी दोस्तों हम आप शबी को बता दे कि अब आपकी जुनकाल में शारे दुखों का अंत होने वाले हैं अब आप शबी की जुनकाल में कुश्यों की बारिश होने वाली है जिया दोसों हम आप शिभी को बता दें कि पिछले कई शमयों से आपकी जुनकाल में लगातार दुख, शमर्शाएं और परिशानियां ही चल रही थी कभी भी उम्मिद की नई किरन आप शिभी की जुनकाल पर नहीं जगी और दोसों आप अपने जुनकाल में बहुत ज़्यादा परिशान हो गए लेकिन दोसों माप शिभी को बता दें कि आप यह बात तो जानते ही हैं कि भगवान के घर देर हैं अंधेर नहीं है जिए दोसwn भगवान व्यlarकती की मदद अवश करते हैं ne वले फ़ये वह अपना रूप में नहीं लेकिन रूप बदलकर किशी शंकोट के दोवारा उनकी पेए मदद करते हैं उनकी जुनकाल ऊपशिप को पतादे कि एक आ knocking केशे पेड़ हैं जिनके पास 10 कड़ोरों का भी धन है अगर आप इनकी पहचान कर लेंगे तो दोस्तों यकीन मानिए यह आपके पूरा जीवन को ही बदल शकता है जिया दोस्तों तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप शबी को यह बात बताएंगे कि यह पेड़ कौ रह गोचर प्रणिमीद है साथी साथ दोस्तों आपको अपने जुनकाल में कौश विश्य शावदियां रखनी है ताकि दोस्तों फिर शे यह आपके जुनकाल में दोबारा ना आए जैसे दोस्तों मालक्षमी आपसे बहुत ज्यादा प्रशन होगी और धन की कमी आपके ज जब दोस्तों उस्टे हुं जोवी मालक्षमी के सत्चे भक्त हैं ुट्सों वीडیयो को एक प्यारा हुट जरू करें और कमेंट में सच्चे मंद से लिए जहमालक्षमी का अश्र बाद चब्रeg को प्राब्त होगा ज्यादोस्तों बात करते हैं शुरूगा श्रावान शर अर्जुन बोले कि के शव जब मिर्द्यू शभी की होनी है तो हम शत्संग भजन शेवा शिमरन क्यों करें जो इंसान मौज मस्तिक करता है मिर्द्यू तो उसकी भी होगी तो दोस्मों भगवान स्री किर्जी ने जुन से कहा कि है पार्थ बिल्ली जब चुहे को पकड़ती है तो दातों शे पकड़कर उसे मार कर खा जाती है लेकिन जब उन्हीं दातों से जब अपने बच्चों को पकड़ती है तो उसे मारती नही बहुती नाजुक तरीकेशे एक जगह से दुसरे जगह पहुंचा देती है दाद भी वही है मुँ भी वही है पर परिणाम अलग-अलग होता है ठीक उशी परकार मिर्तियु शभी की होगी पर एक प्रभु के धाम में और दुसरा चौराशी के चकर में अगर आपको सच्चा लगा हो इन पर यकीन हुआ तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिए जय श्रीकिशना रादे रादे तो आई दोस्तों से के शाथ बात करते हैं कि अब आप शभी की जुनकाल में या पेशों का पेड़ आपको कहा पर मिलेगा केशे या दस कडोरों का धन आप शभी को मिलेगा मालक्समी का अश्रवाद आपकी जुनकाल पर यो होगा कौन-कौन शी बड़े कुश कुब्रे आपको देने वाले हैं शाथ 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 दोस्तों आपको अपनी जुनकाल में कौन-कौन शी विशेश शावधनिया रखने चाहिए तो आई दोस्तों बात करते हैं पूरे विश्दार शी दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा दोस्तों सबसे वीशेश ज्यान नहीं पाएगा जाने अनजाने में आप गलती कर देंगे और यह धन आपके हाँ से वन्सित हो जाएगा तो दोस्तों वह बाते आपको बताने वाले हैं वीडियो को बहुत ज्यादा गौश्य सुनिएगा जहां पर धन की बात आती है दोस्तों वह होती है मां लक्ष्मी का मा लक्ष्मी का होता है जहां पर शुक्ष्रनति होता है जहांपर शुक्षूऀदाय होती है जेदोसों हम आपर घ्रम शुक्षय ध्रमें तबीतों वह पर मा सब्सक्राइब होती है जे दोसों, अगर आपके घर में खुशिया नहीं है, अगर आपके घर में प्रिशानिया ज़र रही है, तो दोसों, आपको इस बात को सब से पहले मानना होगा, कि आपके घर से कहीं न कहीं मालक्ष्मी अवसी रुष्ट हो गई है, आपके उपर मालक्ष्मी का नजर नहीं है ज्यादोस्थू आपको शबी सब्से पने प्ले चिनकाल मेन क्या करना है। कि महलक्षमी को प्रशनने के लिए आपको शुकरवार के महलक्षमी के कुछ उपायक को करना चाहिए जो शिरफ से बढ़ी और महत पूर्श हैं, तब धस्वा मिले गा вып articles कि प्राप्त करने के लिए मालक्षमी आपको कुछ शंकेत देने वाले हैं तो दोस्तों कौन से शंकेत मिलने वाले हैं आगे इस वीडियो में बात करेंगे जेदोसों आप शुभी को बता दे कि मालक्षमी हमेशा अपने भक्तों की जुनकाल में बहुत ही बड़े बड़े चमतकार करते हैं कुछ शंकेत देते हैं कि उनके जुनकाल में पूरी तरह बदलाव हो जाते हैं जेदोसों कई बार तो मालक्षमी का एशा चमतकार हुआ है कि देखते ही देखते कई लोगों का दिन बदल गए दिन दुगनी रात चोगनी तरक्की करने लगते हैं जेदोसों और अब आपके भी जुनकाल में ए्शा ही प्रस्तिती का निर्मान श्वेंग मालक्षमी करने हैं यह सबचे बरिलसों अरका शबी को बता मृक्षमी को आपके फंसे हैं कि आ होता है यह यह है आपके आज पास, गुलत होता हूँ जो यह आप पुजा के अस्तान पर कहीं पर बैठते हैं और हूं अगर आपको शनाइच देता है तो दिसक्राइब पुजा नहीं वह कार्य आपका शपल नहीं होगा मालक्षमीन से प्रशन शंतूष नहीं होगी तो दोस्टों आपको प्रिशन काल में करना क्या है कि जब भी आप अपने घर में पूजा करें कोई भी शुब मंगलिक कारी करें तो दोस्टों एसे अस्थान पर करें जहां पर किसी के लड़ शमर्पित रहना चाहिए जिए दोस्टों इनसे मालक्षमी प्रशन तो होगी शाति आपके भाग को भी चमतका देंगी जिए दोस्टों इन बातों का विशेज ध्यान आपको अपने जूनकाल पर रखने हैं तभी दोस्टों ये धन आपको प्राप्थ हो शकते हैं जिए शुत्रे अस्थानों पर ही मालक्षमी का वाश होता है तभी दोस्टों आपके घर में भी पेशों की बढ़त्री होगी तभी आपके घर में बरक्कत होना भी प्रारम हो जाएगा जिए दोस्टों अगर आप अपने जिनकाल में इन शवी बातों का ध्यान नहीं तकते थे आध्या लखना प्रारम कर दें दोस्टों यकीन मानिए मालक्षमी का वाश्य आपके घर पर आवश होगा जयадोस्टों तो है दोस्टों सके उप्रांध बात करते ही कि केशी यह पेड़ के नीचे का अध्धन आपको मिलेगा या पेड़ कहां पर हैं केशी आप पहच्छा याकिन मानिए किशमत के टाली को खूलने वाले पेड सवीद होंगी दोसों अगर इशकोन में आपके कहीं नीम का पेड निहीए तो दोस्तों इन आपके जोड़ा धर है याकिन माणिए आपके वह बदल दम लेकर किस पहचान कोते हैं कि कौन से पेड की नेचे यह धन है किसी आप इने प्राप कर सकते हैं आकिर आपको यह में कौन सी शावधिया रखना चाहिए शवी जानकारियों को दोस्तों जान लें तभी यहां चीज आपके उपर काम करेगा जिए दोस्तों शब्से पहले दोस्तों आप शिवी को बता दे कि अपने मन को श पष्वी को बता दे कि अगर आपके घर में गंगा जल है तो दोस्तों उन्हें लेकर शुर्भा उठकर अपने आपको पवित्र करकर दोस्तों उठ जाए और अपने घर के उत्तरी और पश्मी कोन के सामने जो भी आपको पेड़ दिखाए दे जैंशों जो भी पेड़ दि आपको इसे ले जाना है जैसों ध्यान रखिएगा कि कोई भी आपको जाते शमेट देखने पाएं दोस्तों यह अप्पराथर काल के श्मेट में जा सकते हैं तीन्सेद पांच बजे के बीच में आप शुभा के श्मेट में जा सकते हैं जो कि मालक्षमी की दिविशक्तियां दोड़ती है जो कि आपके जुनकाल में आपको उन पेशों की और अकर्षित करेगा यह दोस्तों ध्यान शुनेगा कि तीन बज़े से लेकर पांच बज़े के बीच का जो श्रम होगा मालक्षमी के अमरी तिवेला का मुहरत पहला का श्रम जाते ही आपको अपने हाथों में थोड़ा शा शिंदूर लेना है और एक फूल लेकर जाना है जाते उश पेड़ की नीची आपको एक हाथ का गड़ा करने के बाद उश पर एक लोटा पानी रखने के बाद उश में एक फूल और यह शिंदूर डाल दे दोसों वहाँ चुब्साप घर चले आ tahun पैर को पीछे करके दोसों और मुझने के बाद दोसों आपको दोबारा पैर की तरब द्रब भेंगन नहीं है।ं तो दोस्तों अगली शुबह आपको जाकर देखना है कि वह फूल और शिंदुर उस गड़े में है तो दोस्तों यकीर मानिए उस पेड़ की निचे आपको यह कड़ोरों का धन प्राप्त हो जाएगा जो दोस्तों और एक बात ध्यान में रखें कि जब भी आप एशिक क्रिय इरिक नीचे जाये जब आप इसी कारियों को करने जा रहे हैं तो दोस्तों किसी को भी आपस पाइए अगर आप ने इस पेश्यों को प्राप्स करके घुमट कर लिए उसी मान लक्ष्मी आपके उता जाएंगी और यह पेशों का खर्चा तो तुरद हो जाएगा कि दोस्तों मान लक्षमी का हार ही गमंड है तो दोस्तों कभी भी गमंड ना करें और ना ही इस पेशिक बारे में किसी को बताएं। दोस्तों उमीद करते हैं आज को यह वीडियो आपको प्रिशन आया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिलकुल न भूलें धन्यवाद